एक पहलमान ने आकर, राज जी में राजा को चुनोती दी कि, मेरे जोर का कोई पहलमान आपके राज जी में है तो, मैं उसे जोर अजमाईस करना चाहता हूँ। बात राजी की परतिष्ठा की थी राजा ने सेष्ट पहलमान की तलास करना शुरू की प्रंतो कुस्ती के लिए कोई पहलमान नहीं था कुछ तो नाम सुनकर कुछ चुनोती देने वाले पहलमान का गठिला बदन देखकर मुकर गए राजा का यह संदेश जेल के कैदियों तक पहुचा उन कैदियों में एक पहलमान भी था पहलमान कैदी ने राजा को ख़बर दे की यदि मुझे कुछ मिंटों के लिए कैद से मुक्त कर दिया जाय तो मैं उस पहलमान से मुकावला ही नहीं करूंगा बलकि उसी पचार कर अपनी राजी और राजा की परतिष्ठा को बरकरार रखूंगा राजा ख़बर राजा को मिली राजा स्वेंग कैद खाने में पहुचे और पहलमान कैदी से मिले पूछा कि क्या तुम उस पहलमान से लरूगे कैदी ने कहा राजन मैं उस पहलमान से लड़ूंगा ही नहीं उसे परास्त भी करूंगा राजा बहुत प्रसन्न हुए उन्होंने आदेश दिया कि ततकाल उस कैदी की हतकरी बेरी खुल दी जाए कैद खाने की दरोगा को हतकरी बेरी की चाभी ढूंडने में बिलंब हुआ तो राजा उस पर नाराज होने लगे उस पहलमान ने कहा कि नाराज होने की कोई जरूरत नहीं है ये जंजीरें और बेरियां योहीं खुल जाएगी ऐसा कहकर उसने हाथों को एक जटक दिया तो बेरियां खुल गई और अपने पाउं को जूर से जटक दिया तो बेरियां खुल गई राजा को आसचरी हुआ उन्होंने पूछा यदि तुम इतने वलमान हो तो जेल तोर कर भाग क्यों नहीं गए पहलवान ने कहा मैं जेल का तो भी स्विकार लोग द्वार भी तोर कर भाग सकता था परन्तु सोचा कि अगर मैं ऐसा करूंगा तो मेरे बाल बच्चे को कष्ट देंगे शलिए जेल तोर कर नहीं निकला